Hello friends, ms coder में आपका स्वागत है। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है scope of variable. Scope को हम लाइफ भी बोल सकते हैं, लिमिट्स भी बोल सकते हैं। और स्कोप के बेस पर हम वेरिएबल को दो तरह से क्लासीफाइड कर सकते हैं, local variable में और global variable में। तो चलिए पहले हम इनके पॉइंट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमने स्कोप के बारे में लिखा हुआ है, the scope means the life time of the variable. It means the variable can only be accessed और विजिबल विद इन इट्स स्कोप। जो स्कोप होता है इसका मतलब होता है वेरिएबल की लाइफ, कि वेरिएबल को हम कहाँ तक एक्सेस कर सकते हैं, वेरिएबल को कब यूज कर सकते हैं, ये सब वेरिएबल की लाइफ टाइम होती है। और वेरिएबल को हम केवल उसके स्कोप के अंदर ही यूज कर सकते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि वेरिएबल का स्कोप क्या होता है। जब हम local variable और global variable की जब प्रैक्टिकल करके देखेंगे तब हमारा ये पॉइंट और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा local variable. तो इसके हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, जिनमें पहला पॉइंट है यहाँ पर variables that are declared within और inside a function block are known as local variable. उन सभी वेरिएबल को हम local variable बोलते हैं जो किसी फंक्शन या फिर किसी ब्लॉक के अंदर हम उसको डिक्लेयर करते हैं, उसको बोलेंगे हम local variable. नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर the variables can only be accessed within the function in which they are declared. जो local variable होते हैं उनको हम केवल उसी फंक्शन के अंदर यूज कर सकते हैं जिस फंक्शन के अंदर हम उसको डिक्लेयर करते हैं। देखिए हम इसका इस तरह से एक एग्जांपल लेकर समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक फंक्शन है वॉइड फन करके, अगर मैं इसकी वेरिएबल, इसकी बॉडी के अंदर एक वेरिएबल को डिक्लेयर करूं इंटीजर ए टाइप का, और इसके अंदर कोई भी वैल्यू मैं इनिशियलाइज करा देता हूं, और यहाँ पर ये इस फंक्शन की बॉडी है, तो इस वेरिएबल को केवल हम इसी फंक्शन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। इसी फंक्शन के अंदर हम इस वेरिएबल की वैल्यू को प्रिंट भी करा सकते हैं। अगर हम इस फंक्शन के अंदर इस वेरिएबल को यूज़ करेंगे तो ये हमारे प्रोग्राम में कोई भी एरर नहीं देगा, क्योंकि इस फंक्शन का जो स्कोप होगा वो के सॉरी इस वेरिएबल का जो स्कोप होगा वो इस फंक्शन के ही अंदर होगा। अगर हम इस वेरिएबल को इस फंक्शन के बाहर, इस बॉडी के बाहर यहाँ पर प्रिंट करेंगे तो ये यहाँ पर एरर देगा। इसको हम प्रैक्टिकली करके समझेंगे तब हमारे डाउट और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएंगे। तो हम इसको इस तरह से यूज नहीं कर सकते। वही बात हमने इस पॉइंट में पढ़ा है कि वेरिएबल को केवल हम उस फंक्शन के अंदर ही यूज कर सकते हैं जिस फंक्शन के अंदर हमने उसको डिक्लेयर किया हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर once function execution is completed local variable are destroyed. इसका मतलब क्या है कि जब फंक्शन का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाता है तो फंक्शन के अंदर जो वेरिएबल होते हैं local variable वो डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं, यानी कि वो फिनिश हो जाते हैं। देखिए इसको हम इसी एग्जांपल से समझेंगे। जैसे ये हमारा कोई फंक्शन है, तो जैसे ही इस फंक्शन का एग्जीक्यूशन हो स्टार्ट होगा तो इसको मेमोरी दी जाएगी और इस मेमोरी के अंदर इस फंक्शन के जितने भी वेरिएबल होंगे उन सब वेरिएबल के लिए यहाँ पर ब्लॉक बन जाएंगे और ये ब्लॉक मेमोरी में तब तक रहेंगे जब तक इस फंक्शन का क्या होगा, एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं हो जाता। जैसे ही इस फंक्शन का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगा तो जो मेमोरी इस फंक्शन को दी गई थी वो मेमोरी क्या हो जाएगी, रिलीज़ हो जाएगी। और जैसे ही ये मेमोरी रिलीज होगी तो इसके अंदर जो वेरिएबल बने हुए होंगे वे भी क्या हो जाएंगे, रिलीज़ हो जाएंगे, यानी कि उनका लाइफ समाप्त हो जाएगा। तो I hope कि local variable से रिलेटेड जितने भी पॉइंट हमने यहाँ पर लिखे हुए हैं वो सब आपको क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा global variable. Global variables are those variables which are declared outside of all the function or block and can be accessed globally in a program. Global variable हम उन वेरिएबल को बोलते हैं जो किसी भी फंक्शन या ब्लॉक के बाहर डिक्लेयर किए जाते हैं और उसको हम अपने प्रोग्राम के अंदर ग्लोबली यूज कर सकते हैं, मतलब हम अपने प्रोग्राम के अंदर उस वेरिएबल को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। जैसे ही यहाँ पर ये हमारा एक फंक्शन है, अगर मैं यहाँ पर कोई भी एक वेरिएबल डिक्लेयर कर देता हूँ तो इस वेरिएबल को इसके नीचे जितने भी फंक्शन होंगे हमारे प्रोग्राम के अंदर उन सब के अंदर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो I hope कि ये टॉपिक आपको, ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। इसका नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर the life of the global variable till the program executes. जो global variable होता है इसका लाइफ तब तक रहता है जब तक कि प्रोग्राम एग्जीक्यूट्स होता रहता है। जैसे ही प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाता है तब global variable भी क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है। तो I hope कि ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। और अगर एग्जाम में केवल इनको एक्सप्लेन करने के लिए आता है तब आप इनके इन पॉइंट को लिख सकते हो, और अगर डिफरेंस आता है तब भी आप इनके इस डिफरेंस को लिख सकते हो। तो चलिए अब हम इसका एक प्रैक्टिकल करके भी देख लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब यहाँ पर उसी प्रोग्राम को हम समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम हेडर फाइल्स यूज़ कर लेंगे इंक्लूड कोनियो डॉट एच और include S T D I O dot H, और फिर यहाँ पर हम मेन फंक्शन के अंदर कोडिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल ले लेते हैं ए नाम का, और इसके अंदर हमने एक वैल्यू इनिशियलाइज करा दी है 9। अब अगर हम इस वेरिएबल को इसी ब्लॉक के अंदर यूज़ करना चाहें तो इसको हम यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि अभी अभी हमने जाना था कि जो वेरिएबल होते हैं local variable, उसको हम केवल उसी ब्लॉक के अंदर या फंक्शन के अंदर यूज कर सकते हैं जहाँ पर हम उसको डिक्लेयर करते हैं। तो इसको बोलेंगे हम local variable. Local variable की डेफिनेशन क्या थी कि ऐसा वेरिएबल जो किसी फंक्शन या ब्लॉक की बॉडी के अंदर डिक्लेयर किया जाता है उसको बोलते हैं हम local variable. अगर हम यहाँ से इसकी, इसको प्रिंट आउट कराएंगे, मतलब एग्जीक्यूट में जाएंगे और कंपाइल एंड रन पर प्रेस करेंगे तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल भी हो जाएगा और रन भी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ से जो इसकी वैल्यू प्रिंट हुई है वो 9 हुई है। तो ये सक्सेसफुली यहाँ पर क्या हो गया है, रन हो गया है। अगर हम इसको इस इस ब्लॉक के अंदर मतलब यहाँ पर इसको डिक्लेयर करें और किसी दूसरी बॉडी के अंदर मतलब दूसरे फंक्शन के अंदर इसको हम कॉल करेंगे तब देखिए क्या होगा। तो यहाँ पर वॉइड फन नाम का एक फंक्शन होगा हमारे प्रोग्राम के अंदर और यहाँ पर अगर हम इसको एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तब देखिए कंपाइलर हमें क्या जवाब देगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिख लेंगे परसेंटेज डी और कोमा से सेपरेट करके हम यहाँ पर वेरिएबल ए का नाम लिख लेंगे। अब यहाँ पर हम इसको कॉल करना होगा तो यहाँ से हम फन फंक्शन को कॉल कर लेंगे। आई होप कि ये तो आपको समझ में आ रहा होगा कि फंक्शन को हम किस तरह से कॉल करते हैं और यहाँ पर हमें इसको डिक्लेयर भी करना होगा। अब जब हम इसको कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तब देखिए हमारे प्रोग्राम का आउटपुट क्या आएगा। तो एग्जीक्यूट में जाके जब हम कंपाइल एंड रन पर प्रेस करेंगे तब देखिए हमारे प्रोग्राम का आउटपुट क्या आ रहा है। ये हमें एरर दे रहा है। एरर क्या है? ए अनडिक्लेयर्ड, यानी कि जो फंक्शन, ये वाला फंक्शन है फन वाला फंक्शन, इसमें ए एग्जिस्ट ही नहीं करता, इसमें इसको हमने डिक्लेयर नहीं किया है, क्योंकि इसको हमने डिक्लेयर किया है इस बॉडी के अंदर। तो जो ए नाम का वेरिएबल होगा उसकी लाइफ केवल इसी बॉडी के अंदर होगी, केवल इसी बॉडी के अंदर हम इसको यूज कर सकते हैं। अगर हम इसको किसी दूसरे वेरिएबल मतलब फंक्शन के अंदर या इसकी बॉडी से बाहर कहीं भी यूज़ करने की कोशिश करेंगे तब वहाँ पर एरर आएगा। तो इसको बोलेंगे हम local variable. अब हम पढ़ेंगे कि global variable क्या होता है। global variable की डेफिनेशन में हमने पढ़ा था कि एक ऐसा वेरिएबल जो फंक्शन के आउटसाइड हो, मतलब किसी भी ब्लॉक के अंदर ना हो, उसको क्या बोलेंगे हम, global variable बोलते हैं। अगर हम यहाँ पर ए नाम का एक वेरिएबल ले लेते हैं और उसके अंदर कोई भी एक वैल्यू इनिशियलाइज करा देते हैं और सपोज कीजिए कि हमने इसको यहाँ से रिमूव कर दिया है। अब हम यहाँ पर भी इस फंक्शन, इस वेरिएबल को यूज़ कर सकते हैं printf, और यहाँ पर हम डबल कोमाज के अंदर ले लेंगे परसेंटेज डी और यहाँ से सेपरेट करके हम क्या करेंगे, उस वेरिएबल का नाम लिख लेंगे जिसकी वैल्यू को हमें प्रिंट कराना है, और यहाँ पर हम बैक स्लैश एन को भी यूज कर लेंगे ताकि हमारे प्रोग्राम का आउटपुट अलग-अलग लाइन में शो हो। तो अब हम यहाँ पर देखिए एग्जीक्यूट में जाएंगे और इसको कंपाइल एंड रन पर प्रेस करेंगे तब देखिए हमारे प्रोग्राम का आउटपुट क्या आएगा। तो आप देख सकते हो कि हमारे प्रोग्राम का आउटपुट आया है 8 और 8। इसका मतलब क्या है कि जो global variable होता है उसको हम एक बार डिक्लेयर करके उसको अपने प्रोग्राम के अंदर हम कहीं भी किसी भी ब्लॉक के अंदर यूज कर सकते हैं। तो आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि ग्लोबल और वेरिएबल, ग्लोबल और local variable क्या होता है। अगर हम इसको यहाँ पर ग्लोबली डिक्लेयर ना करें और यहाँ पर हम इसको किसी भी फंक्शन के अंदर सपोज कीजिए कि हमने इसको इस फंक्शन के अंदर यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया और इसमें कोई भी एक वैल्यू हमने अपनी तरफ से इनिशियलाइज करा दी। तो अब बताइए कि क्या ये प्रोग्राम रन होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये एरर दे रहा है क्योंकि इस वेरिएबल को हमने डिक्लेयर किया है इस वाली फंक्शन के अंदर और यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं हम इसको इस फंक्शन के अंदर, तो ये यहाँ पर क्या होगा, एरर शो करेगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ग्लोबल और local variable क्या होता है। और अगर इस टॉपिक से रिलेटेड फिर भी आपके माइंड में कोई डाउट हो या कोई सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने अपने इस ms coder चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.